Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम कोई फाइल को रीड करना सीखेंगे। तो जैसे कि कोई टीएक्सटी फाइल आपने क्रिएट की हुई है तो उसके अंदर क्या लिखा हो वो आप कैसे एक्सेस कर सकते हो, तो वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उसके साथ में कुछ मेथड भी है, जैसे रीड मेथड है, सीक मेथड है, टेल मेथड है, read line method, read lines method. तो ये सब क्या होता है वो सब चीज़ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो फॉर एग्जांपल जैसे आप देख सकते हो ये टीएक्सटी फाइल मैंने क्रिएट की हुई है और इधर आप देख सकते हो जहाँ मैं रन कर रहा हूँ और ये टीएक्सटी फाइल दोनों एक ही फोल्डर में सेव है। इधर मैं आपको दिखा देता हूँ फोल्डर, तो आप देख सकते हो ये एग्जाम्पल वाला आप देख सकते हो ये वाला और ये 163 वाला जो मैं रन करूँगा जिसके अंदर पाइथन के कोड और वो फाइल को एक्सेस करूँगा, ये एग्जाम्पल वाली। तो ये दोनों एक ही फोल्डर में सेव है। तो इधर आपको वो फाइल को ओपन करना रहेगा। तो उसे कैसे ओपन कर सकते हो, तो ओपन करना बहुत ही सिंपल है। इधर जैसे कि मैं न्यू फाइल नाम का वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ और इधर आप देख सकते हो ये वेरिएबल क्रिएट किया। इधर मैं ओपन को यूज़ करूँगा। ओपन को यूज़ करने के बाद में हमें फाइल का नाम बताना। तो फाइल का नाम क्या है, हमारा एग्जाम्पल नाम है। तो ये मैंने फाइल का नाम बताया और ये हमारा टीएक्सटी फाइल है, तो आपको डॉट टीएक्सटी लगाना पड़ेगा। तो जो भी फाइल का जो एक्सटेंशन है वो आपको एंडिंग में लगाना पड़ेगा नाम के साथ में। और इसके बाद में आप देख सकते हो कॉमा लगा के हमें बस इसे रीड करना, मतलब इसके अंदर क्या क्या चीज़ है वो एक्सेस करना है। और इसे इसके कोई कर्सर का पोजीशन को चेंज करके हमें प्रिंट कराना, मतलब एक दो लाइन छोड़ के बाकी की लाइन प्रिंट करानी है। जैसे आप देख सकते हो ये चार लाइन प्रिंट करानी है, तीन लाइन प्रिंट करानी है, तो वो सब चीज़ बस प्रिंट ही करानी है, कुछ भी राइट नहीं करना। तो इधर आप डबल कोट्स लगा के आर लिख सकते हो, तो इसका मतलब हो जाएगा सिर्फ रीड। और इधर आप डबल कोट्स लगा के आर नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, तो ये बाय डिफॉल्ट भी रन होएगा जो कि रीड ही करेगा। अब इतने कोड को मैं सेव करता हूँ, रन करके देखता हूँ हमारा फाइल सक्सेसफुली ओपन हो रहा है कि नहीं। पहले के कोड को मैं क्लियर कर देता हूँ। इधर आप देख सकते हो जैसे मैं रन करूँगा तो आप देख सकते हो हमारा सक्सेसफुली रन हो रहा है प्रोग्राम। अब मैं इस फाइल के अंदर जो भी चीज़ है उसे मैं प्रिंट करा देता हूँ। तो प्रिंट कराने के लिए आपको लिखना है प्रिंट, बाद में फिर हमारा फाइल का नाम जो कि न्यू फाइल वेरिएबल बना है वो उसके अंदर डिक्लेयर कर दिया। तो ये न्यू फाइल लिखा, बाद में फिर रीड, और रीड के बाद में आप देख सकते हो मेथड है तो पैरेंथेसिस लगा दिया। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो इस फाइल के अंदर जो भी लिखा है वो हमारा सारा प्रिंट हो जाएगा। तो ये देख सकते हो ये हमारा सक्सेसफुली सारा प्रिंट हो गया। और इधर आप देख सकते हो ये ये आप देख सकते हो इसके कर्सर का पोजीशन क्या है, तो ये कहाँ से स्टार्ट हो रहा है कहाँ तक प्रिंट हो रहा है। तो आपको कर्सर का पोजीशन जानना है। जैसे आप देख सकते हो ये मूव हो रहा है, आप देख सकते हो मैं एरो से मूव कर रहा हूँ तो ये कर्सर होता है जस्ट के बगल में आपको दिखता रहेगा। तो ये हमारा जीरो पोजीशन से लेके हमारा जो एंडिंग पोजीशन है वहाँ तक जा रहा है। लेकिन एंडिंग पोजीशन आपको पता नहीं, स्टार्टिंग पोजीशन जीरो, इन दोनों को आपको प्रिंट कराना तो वो कैसे करा सकते हो। तो इधर आपको लिखना है प्रिंट, उसके बाद में हमारा फाइल का नाम न्यू फाइल डॉट, बाद में फिर हम टेल मेथड को यूज़ करेंगे, टेल मेथड और पैरेंथेसिस। तो ये हमारा स्टार्टिंग पोजीशन प्रिंट कर देगा। बाद में फिर प्रिंट, वापस से new file dot tell method को यूज़ करेंगे पैरेंथेसिस, तो आप देख सकते हो ये हमारा एंडिंग पोजीशन प्रिंट कर देगा। तो इधर आप देख सकते हो ये टेल मेथड आपको देखने को मिलेगा। तो इसे मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो जैसे मैं एंटर मारूंगा तो हमारा कर्सर का पोजीशन स्टार्टिंग जीरो था और एंडिंग जो कि फोर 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 था। तो इसमें स्पेस भी कैलकुलेट करता है, आप देख सकते हो ये मैंने नाइन तक डाला हुआ, तो ये स्पेस भी कैलकुलेट करा है। इसे मैं बैक स्पेस मार देता हूँ और इस फाइल को मैं, मैं सेव करता हूँ। सेव करने के बाद में वापस से मैं इधर आ जाता हूँ। इधर आके अब मैं इसे सेव करता हूँ, जो कि मैंने इधर एक बैक स्पेस मार दिया, तो अब हमारा कर्सर पोजीशन चेंज हो जाएगा। इधर मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो जैसे मैं रन करूँगा तो आप देख सकते हो हमारा कर्सर पोजीशन वन फोर टू हो गया है। तो ये बैक स्पेस मतलब स्पेस भी कैलकुलेट करता है, जितना भी आपके टीएक्सटी फाइल में स्पेस रहेगी वो भी कैलकुलेट होगी।
तो ये आपको टेल मेथड के बारे में पता चल गया रहेगा। अब बात करते हैं जैसे सीक मेथड। तो सीक मेथड क्या होता है? तो सीक मेथड बताने के पहले मैं बताता हूँ, जैसे कि मैंने इस फाइल को प्रिंट करा दिया है, अब मैं वापस इस फाइल को प्रिंट कराता हूँ। इधर मैं लिखता हूँ प्रिंट और न्यू फाइल डॉट रीड और पैरेंथेसिस। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो ये आप सोचते हो कि दो बार प्रिंट हो जाएगा, पर ये दो बार प्रिंट नहीं होएगा। पहले को कोड को मैं क्लियर कर देता हूँ तो जिससे आपको प्रॉपरली समझ में आए। अब मैं इसे रन करता हूँ, एंटर मारता हूँ, तो आप देख सकते हो एक ही बार प्रिंट हुआ, जो कि आप देख सकते हो इधर मैंने एक बार प्रिंट कराया तो वही प्रिंट हुआ, उसके बाद में मैंने प्रिंट कराया वो प्रिंट नहीं हुआ। तो ये क्यों नहीं हुआ? क्योंकि एक बार प्रिंट होने के बाद में फिर जो द फोर फोर टू जो कि कर्सर का पोजीशन है, उसके बाद में चेक करता है कुछ लिखा है कि नहीं, उसके बाद में कुछ नहीं लिखा है तो ये हमारा प्रिंट नहीं होता है। तो अब आपको वापस से प्रिंट करा तो वो कैसे प्रिंट करा सकते हो? मतलब आपको कर्सर का पोजीशन चेंज करना पड़ेगा, मतलब वापस से आपको जीरो पोजीशन कर्सर का देना पड़ेगा। तो वो कैसे दे सकते हो, वो उसके लिए हम यूज़ करेंगे सीक मेथड। तो इधर मैं एंटर मारता हूँ, एंटर मारने के बाद मैं इधर जो कि सीक मेथड को यूज़ करूँगा, तो हमारे फाइल का नाम न्यू फाइल डॉट बाद में फिर सीक और उसके बाद में पैरेंथेसिस में बताऊंगा जीरो। तो अब मैंने कर्सर का पोजीशन इधर जीरो सेट कर दिया। फिर से यहाँ फोर फोर टू तक पोजीशन आ गया था जो कि मैं आउटपुट में आपको दिखा रहा था, और इधर आप देख सकते हो वापस से मैंने जीरो सेट कर दिया। अब ये सक्सेसफुल वापस से प्रिंट हो जाएगा। और उसके बाद में एंडिंग पोजीशन आपको चेक करना, तो वापस आप एंडिंग पोजीशन चेक कर सकते हो जो कि प्रिंट टेल मेथड को। तो इधर मैं एंडिंग पोजीशन नहीं चेक करूंगा, इधर मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो जैसे रन करूंगा तो आप देख सकते हो ये हमारा जो कि पहले बार प्रिंट हुआ, वापस से मैंने कर्सर पोजीशन जीरो बता दिया, उसके बाद में वापस से हमारा जो कि सेम टू सेम प्रिंट हो गया। तो इस तरह सीक मेथड को यूज़ किया जाता है। और इधर आप देख सकते हो जैसे कि आप कोई भी फाइल को रन कर रहे हो तो उससे आपको एंडिंग में क्लोज करना रहता है, तो क्लोज मेथड को पहले ही आप यूज़ कर लीजिए। तो क्लोज मेथड को कैसे यूज़ करना है, न्यू फाइल जो कि मैंने वेरिएबल डिक्लेयर किया और इधर आपको क्लोज लिखना है। क्लोज लिखने के बाद में पैरेंथेसिस लगा देना है, तो ये क्लोज मेथड। तो इसके बाद में कुछ भी मॉडिफिकेशन नहीं होएगा। अब मैं फॉर एग्जाम्पल इधर प्रिंट करता हूँ, प्रिंट लिखता हूँ, इसके बाद में फिर हमारा न्यू फाइल डॉट ये रीड लिखता हूँ। अब मैं सेव करता हूँ और आप देख सकते हो इधर मैं कर सीक मेथड को यूज़ करता हूँ, इधर न्यू फाइल डॉट ये सीक मेथड को मैंने यूज़ किया और पैरेंथेसिस लगाया। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ और इधर मैं वापस से जीरो बता देता हूँ। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो इस हिसाब से हमारा तीन बार प्रिंट होना चाहिए। और इधर मैं ऊपर वाले को कमेंट कर देता हूँ जिससे आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आएगा। सेव करता हूँ, अब मैं रन करता हूँ और इधर जैसे मैं रन करूँगा तो आप देख सकते हो इस टाइप का एरर आ जाएगा, मतलब सीक पोजीशन वर्क ही नहीं करेगा क्योंकि हमने इधर क्लोज मेथड लगा दिया, मतलब फाइल क्लोज हो चुकी है, तो आप इसके बाद में कुछ भी चीज़ रन नहीं कर सकते हो। और इसे मैं कमेंट कर देता हूँ क्लोज मेथड को, मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो हमारा सक्सेसफुली रन हो जाएगा। ये आप देख सकते हो ये हमारा ऑब्जेक्ट आ गया। सॉरी, इधर रीड के एंडिंग में आपको है ना पैरेंथेसिस लगाना पड़ेगा क्योंकि ये मेथड है। तो इधर मैं अब मैं रन करता हूँ तो आप देख सकते हो ये हमारा सक्सेसफुली रन हो गया। और क्लोज मेथड को एक्टिव करने के बाद में, मतलब अनकमेंट करने के बाद में फिर इसे हम रन नहीं कर सकते। तो क्लोज एंडिंग में कभी भी कर दीजिए कोई फाइल के, और आप जब आगे प्रोग्राम करोगे तो आपको और बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। अब हम बात करते हैं जैसे रीड लाइन मेथड के बारे में। तो रीड लाइन मेथड का मतलब क्या होता है, आपको कोई लाइन को रीड करना है उसके लिए रीड लाइन मेथड को यूज़ किया जाता है। तो इधर मैं कमेंट कर देता हूँ ऊपर को, और इधर आप देख सकते हो जैसे कि print new file dot read line, ये मैंने रीड लाइन लिखा और पैरेंथेसिस लगा देता हूँ। तो ये हमारा जो कि सबसे पहला लाइन रहेगा, आप देख सकते हो जस्ट इमेजिन द मोमेंट, तो ये वाला लाइन हमारा प्रिंट हो जाएगा। इसे मैं सेव करता हूँ और रन करता हूँ।
पहले का कोड को क्लियर कर देता हूँ जिससे आपको क्लियरली दिखेगा। इधर मैंने रन किया तो आप देख सकते हो जस्ट इमेजिन द मूवमेंट, तो ये हमारा जो कि फर्स्ट वाला लाइन प्रिंट हो गया है। और इधर मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ तो ये हमारा फर्स्ट वाला लाइन प्रिंट हो जाएगा, तो कर्सर का पोजीशन हमारा जो कि इधर आ जाएगा। अब मैं इसे वापस से प्रिंट कराऊंगा, इधर मैं लिखूंगा प्रिंट और इधर new file dot read method को यूज़ करूंगा और इधर सेव करता हूँ रन करता हूँ। तो अब हमारा ये पूरा का पूरा प्रिंट नहीं होएगा, ये वापस से पूरा का पूरा प्रिंट नहीं होएगा, ये हमारा यहाँ से प्रिंट होगा क्योंकि फर्स्ट वाली लाइन तो प्रिंट हो गई, कर्सर का पोजीशन अब इधर आ गया है। इधर आने के बाद में ये हमारा इधर से लेके ये इधर तक जो कि if a small cute baby, तो यहाँ से स्टार्ट होएगा प्रिंट होना। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करके आपको दिखाता हूँ। इधर मैंने इसे सेव किया और रन करता हूँ, तो जैसे मैं रन करूँगा तो आप देख सकते हो जस्ट इमेजिन जो कि हमारा सबसे पहली वाली ये वाली कोड ये वाली लाइन चली, उसके बाद में फिर मैंने रीड किया तो बाकी के जो बचे हुए थे वो वाले रीड हुए, मतलब वो वाले प्रिंट हुए। तो अब आपको समझ में आ गया रहेगा रीड लाइन मेथड को किस तरह यूज़ करते हैं। और रीड लाइन मेथड को जैसे कि मैं आपको और भी कंफ्यूजन रहेगा तो ये पूरे वाले को मैंने कमेंट कर दिया और इधर एक लाइन वाला है जिसे मैंने अनकमेंट रखा है और इधर मैं प्रिंट लिखता हूँ, बाद में फिर new file dot read line को यूज़ करता हूँ। ये मैंने रीड लाइन पैरेंथेसिस, तो अब हमारा जो कि देख सकते हो सबसे पहला लाइन प्रिंट हो जाएगा, उसके बाद में नेक्स्ट लाइन प्रिंट होएगा। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो जैसे मैं रन करूँगा तो ये देख सकते हो सबसे पहला लाइन प्रिंट हुआ जस्ट इमेजिन द मोमेंट, उसके बाद में फिर read line if small cute baby, तो आप देखते हो ये हमारा सेकंड वाला लाइन प्रिंट हुआ। तो एक लाइन प्रिंट करने के लिए रीड लाइन यूज़ करते हैं। तो ये मेथड आपको समझ में आ गया। अब बात करते हैं रीड लाइन्स मेथड। तो रीड लाइन्स मेथड क्या होता है, जैसे कि ये चीज़ें हमें लिस्ट फॉर्मेट में मिल जाएगी तो रीड लाइन मेथड को यूज़ करके। तो इसे मैं कमेंट करता हूँ, कमेंट करने के बाद में इधर मैं एंटर मारता हूँ, एंटर लिखने के बाद में इधर प्रिंट लिखता हूँ और इधर हमारा फाइल का नाम न्यू फाइल डॉट बाद में फिर हमारा रीड लाइन्स, उसके बाद में फिर मैं पैरेंथेसिस लगाता हूँ। अब मैं सेव करता हूँ, पहले कोड को कमेंट निकाल देता हूँ, उसके बाद में फिर आप देख सकते हो जैसे मैं एंटर मारूंगा तो जो भी चीज़ था सारा लिस्ट फॉर्मेट में आ गया है। तो देख सकते हो ये रीड लाइन्स मेथड को यूज़ करोगे तो सभी चीज़ लिस्ट फॉर्मेट में आ जाएगा। और इसको आप फॉर लूप के थ्रू यूज़ करना चाहते हो फॉर लूप के थ्रू भी यूज़ कर सकते हो। और इसको मैं वेरिएबल में स्टोर करा के भी दिखा देता हूँ। तो इधर न्यू नाम का एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, ये हमारे न्यू नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर हो गया। और इधर मैं स्टार्टिंग और एंडिंग में से पैरेंथेसिस हटा देता हूँ, ये मैंने हटा दिया। अब मैं इसको फॉर लूप के थ्रू यूज़ करूँगा, तो फॉर I इन जो कि न्यू नाम का वेरिएबल है वो पैरेंथेसिस लगाता हूँ। अब मैं इससे जो कि प्रिंट करता हूँ, इधर पैरेंथेसिस लगाना कंपलसरी नहीं है, आप लगाओ ना लगाओ तो चलेगा। इधर मैं हटा देता हूँ और ये मैं इधर आई को प्रिंट करता हूँ, ये मैंने प्रिंट लिखा, उसके बाद में मुझे आई को प्रिंट करना। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो जो हमारा लिस्ट फॉर्मेट में वो हमारा आप देख सकते हो एक एक लाइन में प्रिंट हो जाएगा। तो इधर आप देख सकते हो ये रीड लाइन मेथड को यूज़ किया, रीड लाइन्स मेथड को यूज़ किया, और इधर हमें न्यू वेरिएबल के अंदर जो कि डिक्लेयर कर दिया और इधर जो, जो भी एक एक लाइन है वो सारी प्रिंट हो जाएगी। इसके बीच में स्पेस दिख रहा है तो एंड मेथड के बारे में मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है जब मैंने स्टार पैटर्न को प्रिंट करना बताया था। तो इधर आप जो कि है ना एंड यूज़ कर सकते हो और इधर इक्वल टू लगा के बाद में फिर डबल कोट्स यूज़ कर लेना। तो अब हमारा स्पेस नहीं आएगा। तो इधर मैं वापस से रन करता हूँ तो आप देख सकते हो हमारा जो कि एक ही लाइन में प्रिंट हुआ। अब जहाँ यहाँ स्पेस आ रहा था वहाँ हमारा स्पेस नहीं आ रहा है, तो एक एक लाइन का। तो इस तरह फॉर लूप को यूज़ कर सकते हैं। तो आपको ये फॉर लूप के बारे में पता चल गया रहेगा। अब जैसे बात करते हैं हम क्लोज मेथड भी मैंने बता दिया, राइट मेथड के बारे में। तो फॉर एग्जांपल आपको ये फाइल के अंदर पूरा चेंज करना, मतलब कुछ दूसरा चीज़ आपको लिखना, तो वो आप राइट मेथड को यूज़ कर सकते हो। तो वो कैसे करना है आपको मैं दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने ये फाइल को यूज़ किया तो इधर एंडिंग में हम आर लगाते तो वो हमारा रीड होता है। तो इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, ये मैंने कमेंट कर दिया, ये हमारा रीड मेथड था। तो इधर मैं लिख देता हूँ रीड मेथड। तो अब हमारा राइट मेथड, तो राइट मेथड का मैं एक बेसिक चीज़ बता देता हूँ। जैसे कि तो इधर जैसे कि न्यू फाइल इक्वल टू मैं पैरेंथेसिस लगाता हूँ, उसके बाद में फिर मैं बता देता हूँ फाइल का नाम example dot T X T, और उसके बाद में आपको कॉमा लगाना। अब हम राइट करना चाहते हैं, इसके अंदर कुछ लिखना चाहते हैं, मतलब चेंजेस करना चाहते हैं पूरा का पूरा फाइल के अंदर जो भी लिखा हुआ हमें दूसरा डालना है। तो इधर आपको एंडिंग में डब्ल्यू लगाना पड़ेगा। डब्ल्यू लगाने के बाद में फिर हम जो कि इधर क्या लिखना चाहते हैं, तो इधर मैं प्रिंट लिखता हूँ। प्रिंट लिखने प्रिंट लिखोगे तो भी चलेगा, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। तो इधर मैं न्यू फाइल डॉट, उसके बाद में फिर हमें राइट करना, तो इधर राइट लिखोगे तो आपको राइट सजेशन में आ जाएगा। हमें इसे सॉरी इधर मैंने ओपन नहीं लिखा, तो इधर मैं ओपन लिखूंगा तभी जाके हमारा राइट राइट का ऑप्शन आएगा। तो अब हमारा राइट का सजेशन में आ रहा है, आप देख सकते हो पैरेंथेसिस। और इधर मैं लिख देता हूँ हेलो महेंद्र, तो ये मैं हेलो महेंद्र ये मैंने लिख दिया। अब मैं इसे सेव करता हूँ, अब रन करता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हो इधर मैंने ये ये फाइल ओपन करके रखता हूँ और इधर देख सकते हो जैसे मैं रन करूँगा, एंटर मारूंगा तो ये हमारा पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा। तो इधर मैं एंटर मारता हूँ तो आप देख सकते हो हेलो महेंद्र हो गया, ये टीएक्सटी फाइल का पूरा का पूरा चेंज हो गया, आपको देखने को मिला। तो इधर आप देख सकते हो जैसे मैंने इधर राइट किया तो ये हमारा ये हमारा राइट मेथड जो कि वर्क कर गया और पूरा का पूरा इधर जो भी लिखा था सारा चेंज कर दिया। तो इस तरह आप राइट कर सकते हो कुछ भी चीज़। और इधर जैसे मैं आपको बता दूँ फाइल नेम चेक, तो आपको अपने फाइल का नाम चेक करना है। फॉर एग्जांपल ये एग्जांपल टी एक्स लिखा हुआ है, आपको नहीं पता कि आपका फाइल का नाम क्या है, तो इधर आप फाइल का नाम कैसे चेक कर सकते हैं। तो इधर लिखना प्रिंट, प्रिंट लिखने के बाद में फिर आपने जो नाम का वेरिएबल क्रिएट किया न्यू फाइल नाम का, उसके बाद में डॉट वो नेम लिखना है। नेम लिखने के बाद में इसे सेव करना है। तो आप जैसे सेव करोगे ऊपर के कोड को मैं कमेंट कर देता हूँ, इसे मैंने कमेंट कर दिया। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो जैसे मैं रन करूँगा तो एग्जाम्पल डॉट टी एक्स टी, तो ये एग्जाम्पल डॉट टी एक्स टी आप देख सकते हो हमारा फाइल का नाम है, तो वो हमारा आ गया। तो इसे मैंने कमेंट कर दिया, अब मैं इसे हटा देता हूँ। अब आप देख सकते हो जैसे कि आपको कोई फाइल को ओपन करना है जो कि सेम फोल्डर में नहीं है। इधर तो ये वाली फाइल जो कि हमारे सेम फोल्डर में था, इसके लिए हम इजीली इसे ओपन कर पा रहे थे। फॉर एग्जांपल मैं इधर बैक आ जाता हूँ या फिर कोई दूसरे ड्राइव दूसरे लोकल डिस्क में, तो इधर समझ लीजिए न्यू फोल्डर के अंदर ये न्यू नाम के फाइल है और इसके अंदर जो कि मेरा नाम लिखा हुआ है, तो इस फाइल को एक्सेस करना है। तो इसे एक्सेस करने के लिए इसका पूरा पाथ कॉपी करना पड़ेगा। अब इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, ये मैंने कमेंट कर दिया और इधर मैं न्यू फाइल नाम से वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ, पैरेंथेसिस लगाता हूँ, तो इधर आपको पूरा का पूरा पेस्ट करना पड़ेगा। तो इधर आप जैसे पेस्ट करोगे तो इधर क्या प्रॉब्लम आएगा, जैसे कि एस्केप सीक्वेंस के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। तो पाइथन के अंदर जो कि हम यूज़ करते हैं एस्केप सीक्वेंस हमारा जो कि बैकवर्ड स्लैश आता है। बाकी चीज़ में जैसे मैक या लिनक्स में यूज़ करोगे तो फॉरवर्ड स्लैश आएगा, तो इसमें इशू नहीं आता है। पर आप ये विंडो के अंदर यूज़ करोगे तो इधर आपको इशू देखने को मिलेगा जो कि इसे इग्नोर कर देगा, न्यू फोल्डर को इग्नोर कर देगा। या तो आपको इधर डबल बैकवर्ड स्लैश लगाना पड़ेगा, या तो फिर आप इधर स्टार्टिंग में आर लिख सकते हो। आर लिखोगे तो इसका मतलब क्या होएगा, जो डबल कोट्स के बीच में बैकवर्ड स्लैश सिंगल कोट्स कुछ भी रहेगा वो सभी को इग्नोर करेगा, बस एंडिंग और स्टार्टिंग के डबल कोट्स को ही देखेगा। तो इधर आप देखते हो न्यू फोल्डर, उसके बाद में जो फाइल का नाम दिखाना पड़ेगा न्यू डॉट टी एक्स। तो ये मेरा फाइल का नाम है, इधर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हमारा जो कि न्यू न्यू नाम से फाइल का नाम है, उसके अंदर मैं अंदर लिखा हुआ। तो अब जो कि देख सकते हो ये हमारा क्रिएट हो गया। इधर मैं इसे ओपन करना चाहता हूँ तो ओपन लिख देता हूँ। ओपन लिखने के बाद में अब मैं सेव करता हूँ, सेव करूँगा और इधर मैं लिखता हूँ प्रिंट, प्रिंट लिखता हूँ और ये हमारा न्यू फाइल डॉट रीड और पैरेंथेसिस सेव करता हूँ और रन करता हूँ। तो जैसे मैं रन करूँगा तो हमारा जो कि फाइल के अंदर महेंद्र लिखा हुआ है ये हमारा सक्सेसफुली प्रिंट हो गया। तो इस तरह आप फाइल को एक्सेस कर सकते हो। और इधर आपको लगता रहेगा कि आ, ये डायरेक्ट भी हो जाएगा, तो इधर मैंने आर हटा दिया। आर हटाने के बाद में अब मैं इसे सेव करता हूँ और रन करता हूँ तो आप देखते हो तो एरर आ रहा है, तो इधर आपको आर लगाना ही पड़ेगा। अब मैंने आर लगा दिया, अब मैं सेव करता हूँ रन करता हूँ तो आप देख सकते हो हमारा सक्सेसफुली रन हो जाएगा, महेंद्र प्रिंट हो जाएगा। तो इस तरह आप कोई भी फोल्डर के अंदर दूसरे ड्राइव के अंदर से फाइल को एक्सेस कर सकते हो। इस वीडियो में बस इतना। नेक्स्ट वीडियो में दूसरी फाइल के ऊपर चेंजेस करके तो नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जितना तो जितने भी चीज़ मैंने बताया है या प्रैक्टिस कीजिए, इसका सोर्स कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्रैक्टिस करोगे तो ही बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you so much for watching this video.